आदाब, सत श्री अकाल, नमस्कार, नमो बुद्धाय। मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त दीपक और आप देख रहे हैं Nursing Fact Finding. तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे विटामिन के बारे में। विटामिन क्या है? The word vitamin was origin derived from term vita amine. Vitamin शब्द मूल रूप से विटा अमाइन शब्द से लिया गया है। तो विटा का मतलब होता है लाइफ, विटा का मतलब होता है लाइफ, और अमाइन से अपने को याद रखना है अमीनो एसिड। अमाइन लिया गया है अमीनो एसिड से। They are micronutrient. Micronutrient होता है सूक्ष्म, सूक्ष्म पोषक, सूक्ष्म, सूक्ष्म पोषक। तो ये क्या है? सूक्ष्म पोषक है। अपनी बॉडी को ज़्यादा मात्रा में इसकी जरूरत नहीं होती है। विटामिन हमको, हमारी बॉडी को बहुत ही कम मात्रा में चाहिए होता है। The body is unable to synthesize them and therefore it should be provided from outside. हमारी बॉडी विटामिन को खुद ब खुद नहीं बना सकती, हमारी बॉडी विटामिन को खुद ब खुद नहीं बना सकती, इसलिए अपने को क्या करना होगा, बाहर से विटामिन को लेना होता है। बाहर से अपने को विटामिन लेना होगा, चाहे प्लांट फूड है या एनिमल फूड है, चाहे जैसे दूध, घी, मक्खन, फल फ्रूट, सब्जियां ये खा रहे हैं, उनसे अपने को विटामिन मिल रहा है। विटामिन हमें एनर्जी प्रदान नहीं करते, एनर्जी नहीं देते हैं विटामिन। सबसे पहले विटामिन के बारे में किसने बताया? Casimir Funk. Casimir, Casimir Funk कब बताया? 1912 के अंदर विटामिन के बारे में कासिमिर फंक ने बताया। क्लासिफिकेशन देखते हैं विटामिन का, तो कितने प्रकार का विटामिन होता है? दो प्रकार का विटामिन होता है। एक तो होता है fat soluble विटामिन, दूसरा होता है water soluble vitamin. Fat soluble का मतलब होता है वसा में विलय विटामिन या वसा में घुलनशील। कौन कौन से होते हैं? Vitamin A होता है, vitamin d, विटामिन ई और विटामिन के। ये क्या है? वसा में घुलनशील विटामिन है। Water soluble क्या होता है? जल में विलय या जल में घुलनशील। Vitamin of B groups and vitamin C. Vitamin B और vitamin C water soluble vitamin होते हैं। जो fat soluble विटामिन है ये स्टोर रहते हैं कहाँ पर? स्टोर रहते हैं कहाँ? लीवर में, लीवर में स्टोर रहते हैं। और कहाँ पे स्टोर रहते हैं? एडिपोज टिश्यू में, एडिपोज टिश्यू में स्टोर रहते हैं, कुछ दिनों के लिए स्टोर रहते हैं। जो water soluble विटामिन है ये स्टोर हमारी बॉडी में नहीं रहते, ये यूरिन के थ्रू, यूरिन के थ्रू बाहर निकल जाते हैं। तो इसलिए हमको water soluble जो विटामिन है, vitamin c और विटामिन बी, इनको हमें डेली इंटेक करना होता है, डेली लेना होता है हमारी डाइट के अंदर। तो सबसे पहला विटामिन है vitamin A. Vitamin A के बारे में पढ़ते हैं। It was the first fat soluble vitamin. ये fat soluble विटामिन है, fat soluble विटामिन है। केमिकल नाम क्या है? रासायनिक नाम है रेटिनोल, रासायनिक नाम है रेटिनोल। एनिमल सोर्स से मिलता है अपने को रेटिनोल।
और प्लांट सोर्स से मिलेगा हमें क्या? कैरोटीन। कैरोटीन भी vitamin A का नाम है और रेटिनॉल भी अपने vitamin A का रासायनिक नाम है। फंक्शन की बात करें, फंक्शन होते हैं कार्य। कार्य क्या करता है, vitamin A क्या काम करता है? नॉर्मल विजन, आंखों की रोशनी के लिए बहुत अच्छा होता है vitamin A. स्केलेटल ग्रोथ, जो अपनी हड्डियां हैं, हड्डियों की ग्रोथ के लिए vitamin A बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एंटी इन्फेक्टिव, इन्फेक्शन से बचाने के लिए vitamin A बहुत जरूरी है। Maintenance of immune system, immunity को बनाने के लिए, अपनी बॉडी के अंदर रोग से लड़ने की क्षमता बढ़ाने के लिए vitamin A जरूरी होता है। Embryo development and growth, embryo क्या होता है? भ्रूण, भ्रूण, भ्रूण के विकास और वृद्धि के लिए vitamin A बहुत ही रिस्पॉन्सिबल होता है। सोर्स की बात करें, एनिमल फूड, एनिमल फूड से मिलेगा, लीवर से मिलेगा एनिमल के, एग से, अंडे से, बटर, बटर होता है मक्खन, चीज होता है पनीर, पनीर से मिलेगा, मक्खन से मिलेगा, दूध से मिलेगा, फिश से मिलेगा एंड मीट से मिलेगा। रिचेस्ट नेचुरल सोर्स कौन, कौन सा है इसका? Vitamin A का fish liver oil. Fish liver oil क्या है? Vitamin A का रिचेस्ट नेचुरल सोर्स है। प्लांट फूड कहाँ से मिलेंगे, कौन से प्लांट से मिलेंगे vitamin A हमको? डार्क ग्रीन लीफ वेजिटेबल, जो हरे पत्तेदार सब्जियां होती हैं। Most green and yellow fruits, जो ज़्यादातर ग्रीन और, अ, पीले कलर के जो फ्रूट हैं उनमें अपना vitamin A मिलता है, जैसे पपाया, पपीता, मैंगो, आम, पंपकिन, पंपकिन होता है कद्दू, कद्दू, कद्दू के अंदर भी vitamin A मिलता है। सम रूट्स, कुछ जड़ें होती हैं जिनसे vitamin A मिलता है, उनमें क्या है? कैरेट, गाजर। Vitamin A deficiency, vitamin A की डेफिशिएंसी के कारण, कमी के कारण, vitamin A की अगर कमी हो जाए बॉडी में तो क्या होगा? नाइट ब्लाइंडनेस हो जाएगा, inability to see in dim light, dim light के अंदर व्यक्ति को दिखाई देना बंद हो जाएगा। बिटोट स्पॉट, बिटोट स्पॉट दिखाई देंगे, कहां पर दिखाई देंगे? ऑन कॉर्निया, कॉर्निया के ऊपर बिटोट स्पॉट दिखाई। कंजक्टाइवल जेरोसिस देखने को मिलेगा, उसमें क्या होता है? ड्राइनेस इन कंजक्टाइवा, कंजक्टाइवा क्या हो जाएगा? ड्राइनेस हो जाएगा, सूख जाएगा। Vitamin A के बाद में है vitamin B complex. Vitamin B complex क्या है? Vitamin B is water soluble vitamin, ये water soluble vitamin है। फंक्शन क्या है, इसके कार्य क्या है? Growth of red blood cell, red blood cell की ग्रोथ के लिए vitamin बी बहुत ही महत्वपूर्ण है। हेल्प इन डाइजेशन, पाचन क्रिया के अंदर vitamin बी इंपॉर्टेंट है। सेल हेल्थ, पूरी जो सेल है, कोशिका के हेल्थ के लिए vitamin बी बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल निभाता है। vitamin बी के सोर्स क्या है? मीट से मिलेगा, मिलेगा, मीट से मिलेगा, एग एंड डेयरी प्रोडक्ट, जो दूध से बने हुए कोई भी चीज है उनसे हमको vitamin बी मिलेगा। स्पिनच, स्पिनच क्या होता है? स्पिनच होता है पालक, पालक। पल्सेस, दालें, दालों से, बीन्स, बीन्स होती हैं फलियां, फलियां, फलियों से। ग्रेन, ग्रेन होता है अनाज, अनाज से मिलेगा। पोटैटो, पोटैटो होता है आलू, आलू से हमको विटामिन बी मिलेगा। बनाना, केला से आपको हमको विटामिन बी मिलेगा। विटामिन बी आठ प्रकार के विटामिन बी होते हैं। Vitamin B one, B two, B three, B five, B six, B seven, B nine, B twelve. इनका रासायनिक नाम याद करना थोड़ा सा मुश्किल है, तो हमें क्या करना है, इसकी एक ट्रिक है, उसको ट्रिक को याद करना है और ये अपने को सारे के सारे नाम याद हो जाएंगे। तो ट्रिक क्या है, थारी निया पैंट प्यारी है बाबोसा, थारी निया पैंट प्यारी है बाबोसा। कैसे याद करेंगे? था से अपने को क्या याद रखना है, थायमिन। री, री से आप क्या याद रखोगे, राइबोफ्लेविन। निया, निया से आपको क्या याद रखना है, नियासिन, निया। पेंट, पेंट से आपको क्या याद रखना है, पेंटोथेनिक एसिड, पेंटोथेनिक एसिड। प्यारी, प्यारी से क्या याद रखोगे आप, पायरिडोक्सिन, पायरिडोक्सिन। बाबोसा, बा से आपको क्या याद रखना है, बायोटीन। क्या याद रखोगे, बायोटीन। ये बो है, बो की जगह आपको फो याद रखना है, तो इसको, इसका हो जाएगा फोलिक एसिड, फोलिक एसिड। और सा से आपको या, क्या याद रखना है, साइनोकोबालामिन। सा से याद रखोगे आप साइनोकोबालामिन। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की डेफिशिएंसी से क्या हो सकता है, बेरी बेरी रोग हो सकता है। बेरी बेरी रोग में क्या होता है, स्वेलन फिट एंड लेग, सूज जाएंगे पैर, मसल्स पैरालिसिस हो जाता है, ये लाइफ थ्रेटनिंग होता है। तीसरा है vitamin c. Vitamin c क्या है, it is the most heat sensitive vitamin. ये हीट सेंसिटिव विटामिन होता है vitamin c. और ये कौन सा विटामिन है, water soluble vitamin है, water soluble. Vitamin c के फंक्शन क्या है, कार्य क्या है, in tissue oxidation, tissue oxidation के अंदर हेल्प करता है vitamin C. Formation of collagen, collagen को बनाने के अंदर vitamin c हेल्प करता है। Help in wound healing, wound होता है घाव, घाव को भरने के लिए भी काम करता है कौन, vitamin c काम करता है। Absorption of iron from vegetable food, iron को एब्जॉर्ब करने का काम कौन करता है, vitamin c करता है। Important for bone and gum, bone हड्डियों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, गम्स मसूड़ों के लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है vitamin c. सोर्स क्या है, amla is one of the richest source both in fresh and dry form. कि आंवला जो है रिचेस्ट सोर्स है vitamin c का, प्रचुर मात्रा में आंवले के अंदर vitamin c मिलता है, चाहे वो फ्रेश है और चाहे वो ड्राई है, सूखा हुआ है या बिल्कुल फ्रेश फ्रूट है। और सिट्रस फ्रूट, सिट्रस फ्रूट होते हैं खट्टे फल मिलता है। vitamin c की डेफिशिएंसी से क्या होगा, कमी हो जाए vitamin c की तो क्या होगा, स्कर्वी हो जाएगा। स्कर्वी क्या होता है, मसूड़ों से खून बहने लगता है। नेक्स्ट है vitamin d. Vitamin d क्या है, also known as sunshine vitamin, sunshine vitamin के नाम से जानते हैं vitamin d को। vitamin d को सनशाइन विटामिन के नाम से भी जानते हैं। Vitamin D is fat soluble vitamin, वसा में घुलनशील विटामिन है vitamin D.
Vitamin D two and vitamin D three दो प्रकार के होते हैं विटामिन डी। तो विटामिन डी टू को बोलते हैं एरिगो कैल्सीफेरोल, एरिगो कैल्सीफेरोल, और विटामिन डी थ्री को बोलते हैं कोली कैल्सीफेरोल, कोली कैल्सीफेरोल। अगर ऐसे बोल दे कोई, अगर ऐसे कोई पूछे विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है, तो बोलना है आपको कैल्सीफेरोल। क्या बोलना है? कैल्सीफेरोल। अगर विटामिन डी टू का पूछ ले रासायनिक नाम तो क्या बोलना है? एरिगो कैल्सीफेरोल। विटामिन डी थ्री का नाम पूछ ले रासायनिक तो क्या बोलोगे? कोली कैल्सीफेरोल। फंक्शन क्या है विटामिन डी के, कार्य क्या है? Maintaining bone and teeth, maintain करता है बोन, हड्डियों को और दांतों को मेंटेन करने का काम कौन करता है? विटामिन डी करता है। Help absorb calcium and phosphorus, calcium और फास्फोरस को एब्जॉर्ब करने का काम कौन करता है? Vitamin D. अगर बॉडी में विटामिन डी नहीं है, विटामिन डी अगर नहीं है तो वो विटामिन सी को एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगा, विटामिन सी को एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगा, जिसके कारण विटामिन सी की भी बॉडी में कमी आ जाएगी। तो विटामिन डी किसका एब्जॉर्ब का काम करता है? कैल्शियम और फास्फोरस के एब्जॉर्प्शन का काम करता है। विटामिन डी के सोर्स क्या है जिनसे हमको विटामिन डी मिलेगा? सनलाइट, सूर्य की किरणों से मिलता है। Synthesized by the body by action of UV rays on seven dehydro cholesterol storage in the skin. Vitamin D है वो अपनी बॉडी खुद सिंथेसाइज कर सकती है। कैसे करती है? हमारी स्किन के ऊपर क्या होता है? सेवन डी हाइड्रोकोलेस्ट्रॉल स्टोर रहता है। तो ये क्या करता है? यूवी रेज जो आ रही है सनलाइट से, उनके साथ में एक्शन करके, रिएक्शन करके और हमारी बॉडी को विटामिन डी प्रोवाइड करवाता है। जो सूर्य का प्रकाश है वो सुबह के टाइम का, सूर्य का प्रकाश सुबह का टाइम का सबसे अच्छा होता है। ठंडी धूप लेनी चाहिए। कौन कौन से फूड हैं जिनसे हमको विटामिन डी मिलता है? लीवर से, एग योक से, बटर से, चीज से, मिल्क से। Fish liver oil is the richest source, सबसे ज़्यादा फिश लीवर ऑयल के अंदर विटामिन डी मिलेगा। Vitamin D deficiency, vitamin D की कमी के कारण कौन सा रोग हो सकता है? रिकेट्स हो सकता है, रिकेट्स हो सकता है। किन में रिकेट्स हो सकता है? इन चिल्ड्रन, बच्चों में तो रिकेट्स हो सकता है, और इन अडल्ट, अडल्ट में हो सकता है ओस्टियोमेलेशिया, ओस्टियोमेलेशिया। रिकेट्स क्या होता है? जो बोन है, बोन क्या हो जाएगी? सॉफ्ट हो जाएगी, सॉफ्ट हो जाएगी और वीक हो जाएगी, सॉफ्ट हो जाएगी और वीक हो जाएगी। अब नेक्स्ट है vitamin E. Vitamin E fat soluble vitamin होता है, fat soluble vitamin, fat soluble vitamin होता है, वसा में घुलनशील है। केमिकल नेम क्या है, रासायनिक नाम क्या है विटामिन ई का? Tocopherol, tocopherol, also known as beauty vitamin, beauty vitamin के नाम से भी विटामिन ई को जानते हैं। विटामिन ई के फंक्शन क्या है, कार्य क्या है? Essential for normal reproduction, normal reproduction के लिए विटामिन ई बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल निभाता है।
It helps keep the immune system strong. Immunity को बढ़ाने के लिए, इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए विटामिन ई बहुत ही हेल्प करता है। विटामिन ई के सोर्स क्या हैं? Vegetable oil, cotton seed, sunflower seed, egg yolk और बटर से अपने को विटामिन ई मिलता है। विटामिन ई की डेफिशिएंसी से क्या हो सकता है? कमी से क्या हो जाएगा? इनफर्टिलिटी हो जाएगा। इनफर्टिलिटी होती है बांझपन, बांझपन, इनफर्टिलिटी। इम्यून सिस्टम प्रॉब्लम, जो इम्यूनिटी है वो वीक हो जाएगी। अब लास्ट है विटामिन के। विटामिन के भी क्या है? Fat soluble vitamin है। विटामिन के टू टाइप के होते हैं, विटामिन के वन और विटामिन के टू। विटामिन के वन और विटामिन के टू। तो इनके केमिकल नाम क्या है, रासायनिक नाम क्या है? के वन का रासायनिक नाम होता है फाइलोक्विनोन और विटामिन के टू का रासायनिक नाम है मेनोक्विनोन। फंक्शन क्या है, कार्य क्या है विटामिन के के? Stimulate the production and release of certain coagulation, coagulation factor को। कोगुलेशन का काम क्या, क्या होता है? ब्लड का क्लोट करना। विटामिन के के सोर्स क्या है, स्रोत क्या है जहां से अपने को विटामिन के मिलेगा? विटामिन के वन हमें कहाँ से मिलेगा? Fresh green vegetable and fruit, हरे पत्तेदार सब्जियां और फलों के अंदर विटामिन के वन मिलेगा अपने को। विटामिन के टू कहाँ से मिलेगा? Synthesised by the intestinal bacteria, ये खुद बना लेगा। विटामिन के टू को खुद बनाती है अपनी बॉडी इंटेस्टाइनल आंत से। आंत के अंदर जो बैक्टीरिया होता है उनसे विटामिन के टू खुद ब खुद बॉडी बना लेती है। विटामिन के की डेफिशिएंसी से क्या हो सकता है? Decrease in prothrombin content of blood and blood clotting time is prolonged. रुधिर का थक्का बनने में बहुत टाइम लगेगा। विटामिन बी के अंदर आप ये सोच रहे होंगे कि विटामिन वन टू थ्री है, फोर नहीं है इसके अंदर। विटामिन बी फोर नहीं है, बी सिक्स है, सेवन है, एट नहीं है, बी एट भी नहीं है, बी नाइन है, बी टेन नहीं है, बी इलेवन भी नहीं है। तो ये क्यों नहीं है? क्योंकि ये अपनी बॉडी को नुकसान पहुंचाते हैं, घातक होते हैं अपनी बॉडी के लिए। अगर विटामिन बी कॉम्प्लेक्स के ऊपर आपको डिटेल में वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर अब भी कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। शुक्रिया।